हेलो, नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, मैं हूं आपका अपना दोस्त डॉक्टर hitesh karia. स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल पे जिसका नाम है MightyChondria। जी हां, हमारा चैनल है बायोलॉजी का पावर हाउस। आपकी बायो की पूरी तैयारी इस चैनल पे करवाने का हम लोगों ने प्रण लिया है। हमारा कमिटमेंट है कि हम आपको बायो का पूरा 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 मास्टर बना देंगे, ठीक है। तो आज 11th standard का हम जो चैप्टर शुरू कर रहे हैं उस चैप्टर का नाम है Biological Classification, ठीक है। चलिए आज ये चैप्टर स्टार्ट करते हैं। अब मेरे प्यारे बच्चों में एक बात यहां पर आपको बोलना चाहता हूं। सी, हमारा चैनल पे जो बायो के कंसेप्ट्स हम आपको सिखा रहे हैं, आप किसी भी बोर्ड से पढ़ रहे हो, चाहे आप सीबीएसई बोर्ड से पढ़ रहे हो जहां आप एनसीईआरटी फॉलो कर रहे हैं, चाहे आप महाराष्ट्र से स्टेट बोर्ड से पढ़ रहे हो, आप कोई भी बोर्ड से पढ़ रहे हो, हमारा चैनल, हमारे ये लेक्चर्स सभी बोर्ड्स के बच्चों के लिए इक्वली यूजफुल है, क्योंकि हमने सारे बोर्ड्स का कंसेप्ट्स यहां पर डाला हुआ है और साइड बाय साइड हम आपकी नीट की भी तैयारी करवा रहे हैं, राइट। तो ऐसा नहीं कि ये चैनल सिर्फ सीबीएसई बोर्ड के लिए है या ये चैनल सिर्फ एक पर्टिकुलर बोर्ड के लिए, ऐसा कुछ नहीं है। कोई भी बोर्ड का बच्चा जो 11th में पढ़ रहा है और जिसने बायोलॉजी लिया हुआ है वो हमारे चैनल से फायदा उठा सकता है और बायोलॉजी की तैयारी बहुत अच्छी तरह से कर सकता है। चलिए फिर शुरू करते हैं। पहली बात, what is the meaning of biological classification? Living organisms को अलग अलग कैटेगरी में डिवाइड करना based on certain similarities and differences, इस प्रोसेस को हम कहते हैं Biological Classification, राइट। तो पहला क्वेश्चन हमारे दिमाग में आता है, सर ये classification करने का नीड क्या है, क्यों करना है हमें? भाई पहले हमारे पास काम कम है क्या, अब आप बोल रहे हो कि हमें ऑर्गेनिजम्स को क्लासिफाई भी करना है। मेरे बच्चों, इस धरती पे हजारों स्पीशीज ऑफ प्लांट्स, एनिमल्स और दूसरे ऑर्गेनिजम्स प्रेजेंट हैं, राइट। तो एज अ बायोलॉजी स्टूडेंट अगर आपको इन्हें अच्छी तरीके से स्टडी करना है, उसे सिंप्लीफाइड तरीके से स्टडी करना है, तो we have to divide them according to the similarities and differences. इसीलिए इनका classification करना बहुत जरूरी है। चलिए आपको एक एग्जांपल बताते हैं। मान लीजिए आप किसी सुपरमार्केट में गए शॉपिंग के लिए। कई बार मम्मी बोलती है ना, चल आज घर बैठा है भाई, कुछ नहीं कर रहा है, चल मेरे साथ डीमार्ट, आज हमें घर की ग्रोसरीज लानी है, सामान शॉपिंग करना है, चल भाई मेरे साथ। जब आप जाते हो, आप डीमार्ट में या कोई भी मॉल में जब आप एंटर करते हो, आप पहले तो ट्रॉली लेते हो और आपने देखा होगा वहां पर जो भी चीजें बेची जाती हैं उन्हें अलग-अलग सेक्शंस में रखा जाता है, राइट।
तो अब अगर आपको खाने पीने की कोई चीज खरीदनी है, कोई आपको स्नैक्स के पैकेट्स खरीदने हैं, तो आप अपनी ट्रॉली लेके स्नैक्स के सेक्शन में जाओगे। अगर आप कोई सुपरमार्केट में गए हो, आपको कपड़े खरीदने हैं, तो आप कपड़े के सेक्शन में जाओगे। अब कपड़े के सेक्शन में भी लेडीज का सेक्शन अलग है, जेंट्स का सेक्शन अलग है। अब वहां पर भी सब कपड़े अपने साइज के हिसाब से अलग-अलग रैक्स में रखे जाते हैं, small size, medium size, large size, XL size, double XL size, right. इसका फायदा क्या होता है, हमारा shopping becomes very easy and very convenient, हमारा टाइम बच जाता है, बराबर है। उसी तरह से एज अ Biology स्टूडेंट हमें ऑर्गेनिजम्स को क्लासिफाई करना है, क्योंकि इस धरती पे इतने ऑर्गेनिजम्स हैं, अगर आप एक एक को पढ़ने बैठोगे, इंडिविजुअली पढ़ने बैठोगे तो आप पागल हो जाओगे। तो हम क्या करते हैं, हम पूरे ग्रुप की स्टडी करते हैं। So when you study the entire group, you get information about all the organisms belonging to a particular group, right. चलिए तो हम, हम हमारे चैप्टर को शुरू करते हैं। सो, सबसे पहली बात, classification की शुरुआत किसने की थी? मेरे बच्चों, classification का जो फर्स्ट अटेम्प्ट है, पहली बार जिस इंसान ने classification करने का ट्राई किया था, हमारे उस साइंटिस्ट का नाम है Aristotle. ठीक है, इनका नाम है Aristotle. अब Aristotle ने पहली बार कोशिश की लिविंग ऑर्गेनिजम्स को ग्रुप्स में बांटने की। अब वो टाइम पे इतने टूल्स अवेलेबल नहीं थे, उतना नॉलेज लोगों को नहीं था, उतना आइडिया नहीं था। तो Aristotle ने क्या किया, जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं, ध्यान से देखिए, Aristotle चाचा ने क्या किया, चाचा तो क्या खैर हमारे दद्दा हैं, ये बहुत बहुत साल पहले ये classification हुआ था, तो हमारे दादा परदादा जो भी आप बोल लो, ठीक है। तो Aristotle ने क्या किया, ऑर्गेनिजम्स को दो ग्रुप्स में डिवाइड कर दिया। धरती पे जितने भी ऑर्गेनिजम्स हैं उन्हें दो ग्रुप में डिवाइड कर दिया। लेकिन उन्होंने क्या बेसिस लिया पता है, बहुत ही फनी सा था कि जो मूव कर सकते हैं वो सारे एनिमल्स हैं, जो चल फिर सकते हैं वो एनिमल्स हैं, और जो चल फिर नहीं सकते, जो धरती पे एक ही जगह पर गड़े हुए हैं, उन्हें बोल देंगे प्लांट्स, राइट। तो Aristotle ने लिविंग ऑर्गेनिजम्स को दो पार्ट में क्लासिफाई किया। उन्होंने बोल दिया हम दो ग्रुप बना देंगे, that is plants and animals. अच्छा, ये classification किस बेसिस पे किया गया? On the basis of their habit, right. अब बच्चों हैबिट का मतलब क्या है? उसका बिहेवियर कैसा है या वो प्लांट दिखता कैसा है, उसे हम कहते हैं हैबिट। सी, Biology में दो वर्ड्स आते हैं, एक है हैबिट और एक है हैबिटेट। प्लीज आपको यहां कंफ्यूज नहीं होना है। हैबिटेट का मतलब है वो ऑर्गेनिज्म कहां रहता है, उसके रहने की जगह को कहेंगे हैबिटेट। लेकिन वो दिखता कैसा है, उसका बिहेवियर कैसा है, वो चल सकता है कि नहीं चल सकता है, इन सारी प्रॉपर्टीज को हम कहते हैं हैबिट, राइट। तो बेस्ड ऑन हैबिट Aristotle ने दो ग्रुप्स बना दिए, एक को कह दिया प्लांट्स और एक को कह दिया एनिमल्स, बराबर है। अच्छा, अब Aristotle ने फर्दर क्या किया, इस एनिमल्स के आगे और दो ग्रुप बना दिए, ठीक है। एक ग्रुप को बोल दिया एनाइमा और दूसरे ग्रुप को बोल दिया ईनाइमा। एक बोल दिया एनाइमा, एक को बोल दिया ईनाइमा। सी, कुछ बातें जो आपके टेक्स्ट बुक्स में नहीं है या आपके एनसीईआरटी में नहीं है, वो भी हम आपको बताएंगे, क्योंकि वो बातें NEET examination point of view से बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब एनिमल्स में उसने आगे दो ग्रुप कर दिए, पता है क्या कर दिया? एनाइमा में उन, उसने उस एनिमल्स को डाल दिया जिनके ब्लड में आरबीसी प्रेजेंट नहीं है, right. So these are the animals without the RBCs and Enaima are the animals with RBCs, that is the red blood cells. मतलब अगर एनाइमा में जितने भी एनिमल्स हैं, अगर मैं उनको काटूं तो उनके बॉडी में से लाल खून नहीं निकलेगा। ऐसे एनिमल्स को डाल दिया एनाइमा। सी, बायो में जब भी कोई वर्ड ए से चालू होता है, ए का मतलब होता है एब्सेंट या विदाउट, और कोई वर्ड जब ई से चालू होता है, ई का मतलब होता है ट्रू, ट्रू मतलब कोई चीज, चीज उसमें एक्चुअली प्रेजेंट है, तो वो ई से स्टार्ट करते हैं हम, ठीक है। तो ये दुनिया में पहली बार एक classification का अटेम्प्ट किया गया बाय Aristotle. हालांकि ये classification आज हम फॉलो नहीं करते क्योंकि ये बहुत जनरलाइज्ड classification है, इसमें ना कोई बैक्टीरिया को रखने का प्रोविजन है, ना फंगाई को रखने का प्रोविजन है। समझ रहे हैं मेरी बात भाई? इसने तो बैक्टीरिया को भी प्लांट में डाल दिया था, लेकिन बाद में हमें पता चला कि बैक्टीरिया को हम प्लांट किंगडम में नहीं डाल सकते। बस जो हिल रहा है वो एनिमल्स, जो हिल नहीं सकता है वो plants. That was a basic method of classification given by Aristotle. चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इसके बाद एक दूसरे चाचा आए, एक दूसरे चाचा जी आए, ध्यान से सुनिए, इनका नाम था कैरोलस लिनेयस, ठीक है मेरे बच्चों, इनका नाम था कैरोलस लिनेयस। अब कैरोलस चाचा ने थोड़ा इस classification को और मॉडिफाई किया और उन्होंने जो classification दिया उस, उस classification के मेथड को हम कहते हैं टू किंगडम classification, ठीक है। तो लिनियस चच्चा के classification को हम कहेंगे टू किंगडम classification, राइट। अब इन्होंने क्या किया, इन्होंने भी दो ही ग्रुप में डिवाइड किया, ध्यान से सुनिए। इन्होंने भी बोला, एक ग्रुप को उन्होंने नाम दिया किंगडम प्लांटे और दूसरे ग्रुप को नाम दिया किंगडम एनिमेलिया। तो पहली बार वर्ड किंगडम ये यूज किया था लिनियस चचा ने, राइट। लेकिन सी Aristotle ने क्या किया था, जो चल फिर रहा है वो एनिमल है, जो चल फिर नहीं सकता, जो एक ही जगह खड़ा है वो प्लांट है, राइट। लेकिन ये तो बहुत बहुत वेग classification हो गया, राइट। लेकिन लिनियस चचा ने कुछ और क्राइटेरिया के ऊपर इन इन ऑर्गेनिजम्स को डिवाइड किया। चलिए पहले हम आप, हम आपको क्राइटेरिया बताते हैं, ठीक है। तो जो फर्स्ट क्राइटेरिया लिया लिनियस चचा ने, that was the presence और एब्सेंस ऑफ सेल वॉल। तो लिनियस चचा ने क्या देखा कि किंगडम प्लांटे में सेल वॉल प्रेजेंट होती है, प्लांट के जितने भी सेल्स हैं they have a cell wall, लेकिन किंगडम एनिमेलिया में सेल वॉल प्रेजेंट नहीं है, the cell wall is absent. अब यहां पे देखिए, लिनियस ने सेल वॉल प्रेजेंट है सिर्फ इतना बताया प्लांट्स में, उसकी कॉम्पोजिशन नहीं बताई, वो सेल्यूलोज का बना है या वो पेप्टिडोग्लाइकन का बना है या वो काइटिन का बना है, वो नहीं बताया। सिर्फ इतना बताया कि किंगडम प्लांटे में सेल वॉल प्रेजेंट है। तो जिनके पास सेल वॉल है वो प्लांट्स में डाल दो, जिनके पास नहीं है उन्हें एनिमल्स में डाल दो। चलिए अब अगला जो पैरामीटर लिनियस ने कंसीडर किया वो है the presence और एब्सेंस ऑफ कॉन्ट्रैक्टाइल सिस्टम। मतलब वो सेल्स, वो टिश्यूज जो कॉन्ट्रैक्ट या रिलैक्स कर सकते हैं, जो मूवमेंट्स कराने में हेल्प कर सकते हैं। तो आप सबको पता है कि प्लांट्स में कोई कॉन्ट्रैक्टाइल सिस्टम प्रेजेंट नहीं होता, मतलब प्लांट्स कभी कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स नहीं करते, उनके अंदर कोई मस्कुलर सिस्टम प्रेजेंट नहीं है, राइट। लेकिन लेकिन एनिमल्स में एनिमल्स में कॉन्ट्रैक्टाइल सिस्टम प्रेजेंट है। हमारे जो मसल सेल्स हैं वो कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स होते हैं, तभी तो हम मूवमेंट कर पाते हैं, राइट। चलिए थर्ड पैरामीटर उन्होंने लिया लोकोमोशन। मेरे प्यारे बच्चों, साइंस में लोकोमोशन का मतलब है to be able to move from one place to another. अगर आप एक जगह से दूसरी जगह मूव कर सकते हो, उस प्रकार की मूवमेंट को हम करते हैं, हम कहते हैं लोकोमोशन। तो आप सब जानते हैं प्लांट्स अपनी जगह से हिल नहीं सकते, तो प्लांट किंगडम में Locomotion is absent and animal kingdom में लोकोमोशन इज प्रेजेंट, राइट। चलिए अब अगला जो पैरामीटर हमारे लिनियस चाचा ने लिया वो था मोड ऑफ न्यूट्रिशन, मतलब वो अगर अपना खाना ऑब्टेन करता है तो किस तरीके से ऑब्टेन करता है। अब ये देखिए, ये बहुत पहले पहले का classification है, राइट। एक हम्बल अटेम्प्ट किया गया था ऑर्गेनिजम्स को अलग-अलग ग्रुप में डिवाइड करने का, ठीक है। तो यहां पर उन्होंने क्या बोला पता है कि ये जो प्लांटे हैं दे डू नॉट ईट, मतलब वो खाना नहीं खाते, लेकिन एनिमल्स खाना खाते हैं, दे ईट, राइट। अच्छा, अब जो लास्ट पैरामीटर उन्होंने कंसीडर किया that was the response to stimulus. Now what is a stimulus? Any external change in your surrounding is called as a stimulus. आपको ठंड लगती है तो आप स्वेटर पहन लेते हो, तो ठंड लगना इज अ स्टिमुलस, और आपने स्वेटर पहना is a response to that stimulus. समझो आपको बहुत गर्मी लग रही है तो आप अपने कपड़े उतार के बैठ गए, आपने एसी चला लिया, तो गर्मी इज अ स्टिमुलस और आपने जो उसके अगेंस्ट रिएक्शन किया इसे हम कहते हैं रेस्पॉन्स, राइट। तो मेरे प्यारे बच्चों, लिनियस ने क्या देखा कि प्लांट्स का response to stimulus is very slow, जबकि एनिमल्स का response to stimulus is very fast, ठीक है। तो ये थे कुछ क्राइटेरिया जिसके बेसिस पे लिनियस ने ऑर्गेनिजम्स को दो किंगडम में डिवाइड किया और उसे हम कहते हैं टू किंगडम Classification. तो अगर आपको पूछा जाए टू किंगडम Classification किसने दिया, तो ये दिया कैरोलस लिनियस ने। He divided organisms into two groups, kingdom Plantae, Plantae का मतलब है plants, and kingdom Animalia, Animalia का मतलब है animals, based on certain characters. चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आपको एक बात बताऊं, ये जो Classification कैरोलस लिनियस ने दिया ना, ये भी आज हम फॉलो नहीं करते क्योंकि ये एक कंप्लीट Classification नहीं है। अभी भी काफी सारे क्राइटेरिया कंसीडर नहीं हुए, अभी भी कंफ्यूजन था कि कुछ ऑर्गेनिजम्स, मतलब इन क्राइटेरिया को अगर हम कंसीडर करें तो कुछ ऑर्गेनिजम्स ऐसे थे जिन्हें ना हम प्लांटे में डाल सकते हैं ना हम एनिमल में, में डाल सकते हैं। तो let us understand, very very important, what are the drawbacks of the two kingdom system of classification. Drawbacks का मतलब है व्हाट आर द डिसएडवांटेजेस, उसमें कुछ कमियां निकली, ठीक है। चलिए अब कमियां क्या निकली, there was no differentiation, there was no differentiation between first unicellular and and multicellular. ठीक है, इसका कोई प्रोविजन टू किंगडम classification में हमें नहीं दिखता। जैसे बैक्टीरिया यूनिसेल्यूलर है, लेकिन उनको भी प्लांटे में डाल दिया है, लेकिन एक्चुअली आज पता चला कि प्लांट्स मल्टीसेल्यूलर होते हैं, राइट। तो कौन कहां पड़ा है ये कंफ्यूजन था, राइट। चलिए अगला drawback, there was no differentiation between autotrophs and heterotrophs. See, mode of nutrition में हमारे कैरोलस बाबा जी ने क्या बोला, प्लांट्स खाना नहीं खाते, एनिमल्स खाना खाते हैं। लेकिन भाई प्लांट्स खुद का खाना खुद अपने बॉडी में बनाते हैं बाय फोटोसिंथेसिस। तो आप ये कैसे कह सकते हो कि खाना नहीं खाते, न्यूट्रिशन तो मिल रहा है उन्हें, लेकिन अपनी खुद की बॉडी में ही वो न्यूट्रिशन डेवलप कर रहे हैं, वो लोग खाना बना रहे हैं, ग्लूकोज बना रहे हैं, फोटोसिंथेसिस कर रहे हैं, राइट। तो इसका भी कोई क्लैरिटी हमें टू किंगडम सिस्टम में देखने नहीं मिलता। Then third, very important, there was no differentiation between prokaryotes and eukaryotes. अब आप सेल चैप्टर में थोड़ा डिटेल में पढ़ेंगे, लेकिन मैं आपको थोड़ा शॉर्ट में बता देता हूं। सी, प्रोकैरियोट्स हम उन ऑर्गेनिजम्स को बोलते हैं जिनके पास एक वेल डेवलप्ड न्यूक्लियस प्रेजेंट नहीं है, जैसे कि बैक्टीरिया। अब मान लीजिए ये एक बैक्टीरिया का सेल है, तो इसका जो जेनेटिक मटेरियल है, बैक्टीरिया का जो क्रोमोसोम है, ये बस ऐसे सेंटर में पड़ा हुआ है विद इन द साइटोप्लाज्म। मतलब यहां पर कोई न्यूक्लियर बाउंड्री, यहां पर कोई न्यूक्लियर बाउंड्री या न्यूक्लियर मेम्ब्रेन आपको दिखाई नहीं देगी। इसी के साथ साथ जो दूसरे ऑर्गेनल्स हैं वो भी यहां पर प्रेजेंट नहीं होते। तो ऐसे सेल को हम लोग बोलते हैं प्रोकैरियोटिक सेल। लेकिन जो प्लांट और एनिमल सेल्स हैं, these are eukaryotic. Eukaryotic means it is a completely developed cell. You will find a well defined nucleus and membrane bound organelles. तो जिन सेल्स में मेम्ब्रेन बाउंड न्यूक्लियस और मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनल्स प्रेजेंट हैं उन्हें हम कहते हैं यूकैरियोटिक। लेकिन तो प्लांट्स यूकैरियोटिक होते हैं, लेकिन उन्होंने तो बैक्टीरिया को भी प्लांट में डाल दिया था, लेकिन बैक्टीरिया तो प्रोकैरियोट है। तो यहां पर भी गड़बड़ मच गई, कंफ्यूजन हो गया, right. So these are some of the drawbacks of the two kingdom system classification given by Carolus Linnaeus. अब उसके बाद एक दूसरे चच्चा आए, एक दूसरे अंकल आए, ध्यान से सुनिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अब इन अंकल का नाम था मिस्टर अर्नेस्ट हेकल, ठीक है, इनका नाम था अर्नेस्ट हेकल, आपने नाम तो सुना ही होगा। अब हेकल ने बोला घबराओ मत मेरे बच्चों, मेरे देशवासियों, दुनियावासियों, चलो मैं आपके काम को थोड़ा आसान कर देता हूं। मतलब टू किंगडम सिस्टम में ऐसा कंफ्यूजन हो गया, कुछ ऑर्गेनिजम्स अभी भी ऐसे बचे, हमें पता नहीं था कि इनको प्लांटे में डाले कि उन्हें एनिमेलिया में डाले, कुछ कुछ तो दोनों के कैरेक्टर्स शो कर रहे थे। तो हेकल ने क्या बोला, मैं हूं ना, मैं हूं ना, सुनिए। तो अब हेकल साहब ने क्या कर दिया, उन्होंने एक नया सिस्टम ऑफ classification प्रपोज किया। अब इसे हम कहते हैं द थ्री किंगडम classification, ठीक है। इन्होंने कह दिया थ्री किंगडम सिस्टम classification. अब उन्होंने क्या किया, ऑर्गेनिजम्स को तीन ग्रुप में डिवाइड कर दिया। ध्यान से सुनिए, अब बहुत इंटरेस्टिंग है बच्चों। इलेवेंथ के कुछ बच्चों को यह टॉपिक थोड़ा सा डिफिकल्ट लगता है समझने में और याद रखने में। ट्रस्ट मी, ये मेरा प्रॉमिस है आपको, अगर आपने मेरी क्लास ध्यान से सुनी आप खुशी से उड़ी मारोगे, you will jump with joy, okay, कि सर ये चैप्टर हमारा पक्का हो गया। बस ध्यान दीजिए, बिल्कुल भी घबराने की बात नहीं है। बायोलॉजी बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है, सिंपल टॉपिक है। देखो मेहनत करो तो सब इजी है, मेहनत ना करो तो कॉमर्स भी डिफिकल्ट है, आर्ट्स भी डिफिकल्ट है, right. See, you have taken science by choice. आपका कुछ लाइफ में पैशन है, कुछ गोल है, कुछ ड्रीम है, कुछ विजन है। You want to become a doctor, you want to become an engineer, you want to make your parents proud. So you have taken science by choice. किसी ने आपके सर पे बंदूक रख के नहीं बोला तेरे को साइंस लेना है भाई, नहीं तो ठोक दूंगा इधर ही, राइट। तो प्लीज इसको पैशन से पढ़िए। Fall in love with biology, it's a beautiful subject. चलिए, तो हेकल साहब ने क्या किया, ऑर्गेनिजम्स को तीन ग्रुप में डिवाइड कर दिया। चलिए देखते हैं, इन्होंने ऑर्गेनिजम्स को तीन ग्रुप में डिवाइड किया। First one Plantae, second group Animalia. अब हेकल ने क्या बोला पता है तुम्हें, जो कंफ्यूजन है ना भाई, ये जो छोटे छोटे ऑर्गेनिजम्स हैं, यूनिसेल्युलर प्रोकैरियोट्स बच गए हैं और भी कुछ बच गए, उन्हें कहां डाले, मतलब जो इसमें भी नहीं आ रहे, जो इसमें भी नहीं आ रहे। उसने बोला उनको एक तीसरे ग्रुप में डाल दो, और उसने उस ग्रुप को बोल दिया प्रोटिस्टा। ठीक है, तो the three kingdom system given by Haeckel included Plantae, Animalia, Protista. तो ये भाई साहब ने क्या बोला, जितने भी प्लांट वाले कैरेक्टरिस्टिक्स हैं उन्हें प्लांटे में डाल दो, जो एनिमल वाले कैरेक्टर शो कर रहे हैं उन्हें एनिमल एनिमेलिया में डाल दो, और जो कंफ्यूज्ड हैं अभी भी, जो वेग हैं, you know, जो एम्बिगुअस हैं, पता नहीं उन्हें कहां डाले, तो जो भी बचा, जो भी कचरा बचा उसे डाल दो। खैर कचरा तो नहीं कहेंगे, मजाक कर रहा हूं, मतलब Protista was like a dustbin, जो भी बचा कुछ है उसे प्रोटिस्टा में डाल दो। So all the miscellaneous organisms at that time were put in Protista. ये गड़बड़ हो गई, लेकिन अभी भी एम्बिगुअस है। सी ये मिसलेनियस है ना, प्रोटिस्टा में अभी भी भेलपुरी बनी हुई है बेटा। प्लांट चलो सॉर्टेड है, जो जो भी प्लांट वाले कैरेक्टर हैं जो फोटोसिंथेसिस कर सकते हैं उनको हमने प्लांट्स में डाल दिया। जो heterotrophic mode of nutrition show करते हैं, जो लोकोमोशन शो करते हैं, उन्हें हमने एनिमल्स में डाल दिया। लेकिन प्रोटिस्टा में अभी भी भेलपुरी मची हुई है। तो यह भी एक स्टैंडर्ड सिस्टम ऑफ classification नहीं था। लेकिन आप सुन रहे हैं, आप एक बात देख रहे हैं, हमारे लिए एक रास्ता बन रहा है, एटलीस्ट एक शुरुआत हुई है। You know the classification system has undergone several changes over a period of years. तब जाके एक ऐसा classification सिस्टम बना जो आज यूनिवर्सली एक्सेप्टेड है, जो हम आगे देखने वाले हैं। है कि नहीं ये चैप्टर इंटरेस्टिंग? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इसके बाद जो चच्चा आए बेटा, ये चच्चा और एक स्टेप आगे थे। हमारे ये चच्चा का नाम था मिस्टर कोपलैंड। क्या नाम था? कोपलैंड। अब कोपलैंड ने क्या बोला पता है? प्लांटे को ऐसे ही रहने दो, एनिमेलिया को ऐसे ही रह, रहने दो, लेकिन उस प्रोटिस्टा की भेलपूरी में एक ग्रुप है जो एक दूसरे से बहुत मिलता जुलता है, उन्हें मैं अलग निकाल सकता हूं। जो यूनिसेल्यूलर प्रोकैरियोट्स हैं उन्हें अलग निकाल दो। तो भाई साहब ने, हमारे कोपलैंड चच्चा ने हमें दिया फोर किंगडम classification सिस्टम। समझ रहे हो? ये हमारे चच्चा ने दिया फोर किंगडम classification सिस्टम। तो इन्होंने कहा, क्या कहा, देखिए, प्लांटे को छोड़ दो, सॉर्टेड है, एनिमेलिया को छोड़ दो, सॉर्टेड है। अब ये जो प्रोटिस्टा ग्रुप है इसमें से यूनिसेल्यूलर प्रोकैरियोट्स को प्रोटिस्टा से निकाल दो, उनका अलग ग्रुप बना दो। तो ये भाई साहब ने एक नया ग्रुप बनाया जिसको नाम दिया मोनेरा, किंगडम मोनेरा। तो देखिए कहां टू किंगडम था, प्लांट एनिमल, वहां से तीन बना, प्लांटे एनिमल प्रोटिस्टा। अब ये चौथा बना Plantae Animalia Protista and Monera.
ठीक है, are you understanding my point? तो ये हमें सिस्टम दिया था हमारे कोपलैंड चाचा ने। लेकिन आपको पता है अभी तक हम फंगाई को भी प्लांट्स में डालते थे। पहले जमाने में बैक्टीरिया को भी प्लांट समझा जाता था, फंगाई को भी प्लांट समझा जाता था, लेकिन फिर पता चला कि भाई ये बात सही नहीं है। तो फाइनली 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 जो सबसे बढ़िया classification, अब द, अब आते मेन पॉइंट पे। फिर एक मेन चाचा आए, भाई अब आ गए सबके बाप, ठीक है। इनका नाम था मिस्टर आर एच विटाकर। नाम तो सुना होगा, राइट? <laughs> इनका नाम था मिस्टर आर एच विटाकर। इन्होंने बोला चलो सब बाजू में हटो, ए भाई तेरा काम नहीं है, ए भाई तू भी चल तेरा काम नहीं है, तुम लोग बाप को मत सिखाओ। तो आर एच विटाकर ने फाइनली सब कंफ्यूजन्स को दूर करते हुए जो किंगडम, जो सिस्टम ऑफ classification हमें दिया, उसे हम कहते हैं the five kingdom classification system. जी हां मेरे प्यारे दोस्तों, so the five kingdom classification was given by R H Whittaker, और ये सिस्टम आज यूनिवर्सली एक्सेप्टेड है, पूरी दुनिया में एक्सेप्टेड है, और आज हम ये सिस्टम को फॉलो करते हैं, राइट? अच्छा, अब आर एच विटाकर जी ने क्या किया, on the basis of evolution उन्होंने क्या किया, चालू किया मोनेरा से, मोनेरा इवॉल्व होके बने प्रोटिस्ट्स, दैट इज प्रोटिस्टा, और ये प्रोटिस्ट ही आगे चलकर इवॉल्व होकर उसमें से कुछ बने फंगाई, फिर बने प्लांटे, और फाइनली फाइनली बने एनिमेलिया, राइट? सो इन्होंने पांच किंगडम बना दिए। इन्होंने बनाया Monera, Protista, Fungi, Plantae, Animalia, and this is called as the five kingdom system of classification. ठीक है, अब आपके सामने जो यहां पर एक टेबल है, वहां पर हमने सर्टन कैरेक्टर के ऊपर, on the basis of certain character, हमने Monera, Protista, Fungi, Plantae, Animalia इनके फीचर्स बताएं। ठीक है मेरे बच्चों, ये टेबल बहुत इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल घबराने की बात नहीं, सिंपल है। अगर आप ध्यान दोगे मैं आपको पांच मिनट में ये टेबल लर्न करवा दूंगा। चलिए देखिए, तो यहां पर आर एच विटाकर का फाइव किंगडम्स दिया गया है, आप देखिए ये है kingdom Monera, kingdom Protista, kingdom Fungi, Plantae, Animalia. आपको इसी ऑर्डर में लर्न करना है। देखिए अगर आप कोई चीज को बार बार रिपीट करेंगे ना तो लर्न हो जाएगा। चलिए कौन से फाइव किंगडम्स हैं? Monera, Protista, Fungi, Plantae, Animalia. Monera, Protista, Fungi, Plantae, Animalia. Monera, Protista, Fungi, Plantae, Animalia. Easy learn हो गया। चलिए अब फर्स्ट क्राइटेरिया जो हमने लिया है वो है सेल टाइप। अगर आप ध्यान से देखेंगे बच्चों, एक सिंपल टिप याद रखिए, इन पांचों में सिर्फ और सिर्फ मोनेरा के सेल्स प्रोकैरियोटिक हैं। सिर्फ मोनेरा के सेल्स प्रोकैरियोटिक हैं, जिसमें आपको एक well defined nucleus and well defined organelles नहीं मिलेंगे, ठीक है। बाकी प्रोटिस्टा से लेकर एनिमेलिया तक सबके सेल्स यूकैरियोटिक हैं, बाकी सबके सेल्स यूकैरियोटिक हैं। चलिए ये पॉइंट क्लियर हो गया, आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं सेल वॉल की। बच्चों मोनेरा ऑर्गेनिजम्स का जो सेल वॉल है वो नॉन सेल्यूलोजिक है, मतलब वो सेल्यूलोज की बनी हुई नहीं है। जैसे प्लांट्स में आपको सेल वॉल मिलेगी सेल्यूलोज की बनी हुई, लेकिन मोनेरा में जो सेल वॉल बनी है वो पॉलीसैकेराइड और अमाइनो एसिड के मिक्सचर से बनी है, और इस कंपाउंड को हम बोलते हैं पेप्टिडोग्लाइकन। तो मोनेरा की सेल वॉल बनी है पेप्टिडोग्लाइकन से, which is nothing but a mixture of polysaccharide and which is a type of carbohydrate and amino acid. तो मेरे बच्चों ये जो पेप्टिडोग्लाइकन में ये जो पेप्टिडो पार्ट है ये अमीनो एसिड से बना है, और जो ग्लाइकन है ये पॉलीसैकेराइड है। तो a mixture of polysaccharide and amino acid is called peptidoglycan. चलिए आगे बढ़ते हैं। अब प्रो, प्रोटिस्टा में जनरली सेल वॉल नहीं होती, कुछ ऑर्गेनिजम्स में पाई जाती है, और अगर वो होती भी है तो वो बनी होगी सेल्यूलोज की। किसकी बनी होगी? सेल्यूलोज की। आगे बढ़ते हैं, फंजाई में सेल वॉल प्रेजेंट है और वो बनी है काइटिन से। किससे बनी है मेरे बच्चों? काइटिन से बनी है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब प्लांटे में कंपलसरी सेल वॉल प्रेजेंट है और यहां पर सेल वॉल बनी है सेल्यूलोज से। एनिमल सेल्स में सेल वॉल एब्सेंट है। आप सब जानते हैं एनिमल सेल्स की जो आउटर मोस्ट बाउंड्री है वो सेल मेम्ब्रेन है। एनिमल सेल्स के पास सेल वॉल नहीं होती, ठीक है। चलिए अब आगे बात करते हैं न्यूक्लियर मेम्ब्रेन की। सी, मुझे एक बात बताइए, हम प्रोकैरियोटिक सेल बोलते किसे? उसी को ना जहां पे कोई वेल डिफाइंड न्यूक्लियस नहीं है। तो न्यूक्लियस डिफाइन कब होगा? जब उसके पास एक बाउंड्री होगी, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होगी। तो सिंपल है, यहां पर मोनेरा में न्यूक्लियर मेम्ब्रेन इज एब्सेंट, लेकिन बाकी के सारे यूकैरियोटिक हैं, तो सभी में nuclear membrane will be present. Easy हो गई बात। चलिए अब बात करते हैं बॉडी ऑर्गेनाइजेशन की। बॉडी ऑर्गेनाइजेशन का मतलब उस ऑर्गेनिज्म का बॉडी कितना डेवलप्ड है, मतलब क्या लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन आपको उनकी बॉडी में देखने मिलेगी। चलिए बता देते हैं। सी, मोनेरा जनरली यूनिसेल्यूलर है, जनरली क्या सारे यूनिसेल्यूलर हैं, तो ऑब्वियसली उनके बॉडी में एक ही सेल आपको मिलेगा। मतलब अगर हम एक बैक्टीरिया की बात करें तो बेटा ये सेल ही उसका बॉडी है, ये एक सेल ही उसका बॉडी है। उसे जो भी फंक्शन करना होगा वो इस सेल के थ्रू ही करेगा, चाहे उसको रेस्पिरेशन करना हो, चाहे डाइजेशन करना हो, चाहे एक्सक्रीशन करना हो, जो भी है वो ये सेल करेगा, राइट। तो हम कहते हैं मोनेरा में the body organisation is cellular, right. Similarly Protista में भी बॉडी ऑर्गेनाइजेशन इज सेल्यूलर। अब फंजाई थोड़े डेवलप हो गए, थोड़े इवॉल्व हो गए, तो यहां पर बॉडी ऑर्गेनाइजेशन मल्टी सेल्यूलर है, मतलब बहुत सारे सेल्स बन गए हैं लेकिन अभी तक ऑर्गन्स नहीं बने। अभी भी वो सेल्यूलर लेवल पे है लेकिन वो मल्टी सेल्यूलर लेवल पे है। वहां पर सेल ने टिश्यूज बना दिए हैं लेकिन अभी तक ऑर्गन्स नहीं बने, राइट। तो फंजाई में द ऑर्गेनाइजेशन इज मल्टी सेल्यूलर है, मतलब आपको लूज लूज टिश्यूज मिलेंगे यहां वहां स्कैटर्ड, लेकिन वो टिश्यूज ने अभी तक ऑर्गन्स नहीं बनाया होगा। तो फंजाई की बॉडी स्ट्रक्चर ऐसी होती है। अब प्लांटे डेवलप्ड ऑर्गेनिज्म है, तो आपको यहां पे टिश्यू भी मिलेंगे, ऑर्गन्स भी मिलेंगे। जैसे अगर हम बोले यहां पर फॉर एग्जांपल यहां पर leaf is an organ, stem is an organ, root is an organ, right. तो प्लांट्स में के बॉडी में आपको ऑर्गन्स देखने मिलेंगे, root is an organ, stem is an organ. और एनिमेलिया में तो डेफिनेटली आपको टिश्यूज भी मिलेंगे, ऑर्गन भी। इनफैक्ट यहां पे तो सारे सिमिलर फंक्शनिंग ऑर्गन्स साथ में मिलकर एक सिस्टम बनाते हैं। जैसे हमारे केस में आपको डाइजेस्टिव सिस्टम मिलेगा, रेस्पिरेटरी सिस्टम मिलेगा, सर्कुलेटरी सिस्टम मिलेगा, रिप्रोडक्टिव सिस्टम मिलेगा। तो टिश्यू से आगे बढ़कर ऑर्गन, ऑर्गन से ऑर्गन सिस्टम। सो यहां पर आपको ऑर्गन सिस्टम लेवल का ऑर्गेनाइजेशन मिलेगा, ठीक है। चलिए अब आगे बात करते हैं मोड ऑफ न्यूट्रिशन की।
सी, बैक्टीरिया में कुछ बैक्टीरिया ऐसे हैं जो ऑटोट्रोफिक हैं, मतलब वो खुद का खाना खुद बना लेते हैं। लेकिन ऑटोट्रोफिक में भी दो टाइप्स है। अब यहां पर देखिए, कुछ बैक्टीरिया कीमोसिंथेटिक है और कुछ बैक्टीरिया फोटोसिंथेटिक है। अब फोटोसिंथेटिक मतलब क्या, उसके अंदर क्लोरोफिल होगा, सनलाइट को ट्रैप करके ग्लूकोज बना लेंगे जस्ट लाइक प्लांट्स, तो अल्टीमेटली अपना खाना खुद बना रहे हैं। लेकिन कुछ बैक्टीरिया कीमोसिंथेटिक है। कीमोसिंथेटिक मतलब वो केमिकल रिएक्शंस करवा के एक केमिकल को दूसरे में कन्वर्ट करके अपना न्यूट्रिशन ऑब्टेन करते हैं। तो ऐसे बैक्टीरिया को हम बोलते हैं कीमोसिंथेटिक। मेरे प्यारे बच्चों, यहां पर कीमो का मतलब है केमिकल्स और सिंथेटिक का मतलब है बनाना। तो केमिकल्स की मदद से अपना खाना बनाना, जैसे sulphur oxidising bacteria sulphur compounds को सल्फ्यूरिक एसिड में कन्वर्ट करते हैं, आयरन ऑक्सीडाइजिंग बैक्टीरिया फेरस को फेरिक में कन्वर्ट करते हैं, देन कुछ बैक्टीरिया नाइट्राइट्स को नाइट्रेट्स में कन्वर्ट करते हैं। मतलब एक केमिकल को दूसरे केमिकल में कन्वर्ट करते हैं, राइट। और इससे वो अपना न्यूट्रिशन, इससे जो एनर्जी निकलती है उससे वो अपना एनर्जी हासिल करते हैं, right. So chemosynthetic and photosynthetic. और एक ग्रुप है जो हेटेरोट्रॉपिक है। अब हेटेरोट्रॉपिक का मतलब, एक सेकेंड कुछ और कलर ले लेते हैं। हेटेरोट्रॉपिक का मतलब ये अपना खाना खुद नहीं बना सकते। अब मुझे बताओ, खुद खाना नहीं बना सकते तो क्या भूखा मारेगा? नहीं, चोरी करेगा, डाका डालेगा, लूट मचाएगा, कुछ तो करेगा। तो अब हेटेरोट्रॉपिक में दो टाइप है, एक है सैप्रोफाइटिक और एक है पैरासाइटिक। सैप्रोफाइटिक मतलब वो डेड एंड डीकेइंग मैटर पे ग्रो करके उसमें से अपना न्यूट्रिशन निकालते हैं, और पैरासाइटिक मतलब वो लिविंग ऑर्गेनिजम्स की बॉडी में से उनको अटैक करके उनका खून चूस के उसमें से अपना न्यूट्रिशन डिराइव करते हैं। खून चूस के इज नॉट एग्जैक्टली खून चूस के, मत दूसरे लिविंग ऑर्गेनिजम्स की बॉडी में से वो अपना न्यूट्रिशन ऑब्टेन करते हैं, राइट। चलिए अब बात करते हैं प्रोटिस्टा की। आपको पता है ये जो प्रोटिस्टा है ना मेरे बच्चों, ये बहुत वियर्ड ऑर्गेनिज्म है। आपको पता है ये प्रोटिस्टा क्या करता है? ये वैसे तो ऑटोट्रोफिक है, जनरली ऑटोट्रोफिक होते हैं, फोटोसिंथेसिस करते हैं, पर जरूरत पड़ने पर ये हेटेरोट्रोफिक भी हो जाते हैं। इसमें मेरा एक फेवरेट एग्जांपल है, चलिए यहां पर नाम लिख लेते हैं। आप सबने सुना होगा, ये हमारी एक आंटी है जिसका नाम है युगलीना। अब इसका नाम थोड़ा लीना लड़कियों से मिलना जुलता है, मिलता जुलता है, तो हम इसे कहेंगे युगलीना आंटी, ठीक है। आपको पता है युगलीना का एक स्पेशलिटी क्या है?
जब उसे लाइट अवेलेबल होगी ना तो वो फोटोसिंथेसिस कर लेगी, ग्लूकोज बना लेगी, अपना खाना खुद बना लेगी। लेकिन in the absence of light, समझिए वो कहीं खड्डे में धंस गई है, कहीं कोई कोई पत्थर के नीचे धंस गई है, तो लाइट के एब्सेंस में वो हेटेरोट्रोफिक हो जाती है, वो दूसरे ऑर्गेनिजम्स को मारकर अपना न्यूट्रिशन लेती है। Are you understanding? तो बेटा ऐसे ऑर्गेनिजम्स को हम मिक्सोट्रोफिक कहते हैं। तो प्रोटिस्टा में कई बार आपको मिक्सोट्रोफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन भी देखने मिलेगा, where the organisms are autotrophic also and heterotrophic also. अब आप कहेंगे सर वो जो इंसेक्टिवोरस प्लांट्स हैं, पिचर प्लांट या वीनस फ्लाई ट्रैप बोलो या पिचर प्लांट बोलो, वो भी तो है। बेटा नहीं, वो दल बदलू नहीं है, वो अपना खाना खुद बनाते हैं। वो सिर्फ अपनी नाइट्रोजन की रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए इंसेक्ट्स को खाते हैं, क्योंकि वो जड़ों से, वो ऐसे सॉइल में उगते हैं जहां पर नाइट्रोजन की डेफिशिएंसी है, तो वो जड़ों से नाइट्रोजन नहीं अब्सॉर्ब कर, कर पाते, तो कीड़ों को मारकर अपनी नाइट्रोजन की कमी को पूरा करते हैं। लेकिन फोटोसिंथेसिस करके ग्लूकोज खुद बना लेते हैं। तो इंसेक्टिवोरस प्लांट्स यहां पे नहीं आएंगे। Are you getting my point, right? तो एग्जाम्पल हमने बोल दिया यूग्लीना, जो एक मिक्सोट्रोफिक ऑर्गेनिज्म है, it shows autotrophic mode of nutrition also and heterotrophic mode of nutrition also, right? अब फंजाई जो है वो कंप्लीटली हेटेरोट्रोफिक हैं, वो अपना खाना खुद नहीं बना सकते। ओके, तो अब उसमें भी दो टाइप है, सैप्रोफाइटिक एंड पैरासाइटिक। अब सैप्रोफाइटिक का मतलब क्या है, चलिए हम आपको यहां पे समझा देते हैं। समझ लीजिए, मान लीजिए यहां पर कुछ डेड एंड डीकेइंग ऑर्गेनिज्म पड़ा हुआ है, किसी एनिमल या प्लांट की डेड बॉडी पड़ी है, ठीक है। अब यहां पे क्या होगा, ये फंजाई आकर इसे यहां पर अटैक करेंगे। अब what is a saprophytic mode of nutrition, you know, ये फंगाई कुछ एंजाइम्स छोड़ेंगे अपने अंदर से ऑन this decaying matter, और वो इस मैटर को बाहर ही डाइजेस्ट करके फिर इसके न्यूट्रिएंट्स को अपने अंदर एब्जॉर्ब करेंगे। तो इस मोड ऑफ न्यूट्रिशन को हम कहते हैं saprophytic. They obtain their nutrition from dead and decaying matter. और पैरासाइटिक का मतलब जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स में से अपना न्यूट्रिशन लेते हैं। जैसे आपने सुना होगा इंसानों को एक खाज खुजली की बीमारी होती है जिसे हम कहते हैं रिंगवर्म। तो रिंगवर्म क्या है बेटा? ये एक टाइप का फंगस है जो आपके बॉडी से न्यूट्रिशन लेकर आपके स्किन पे पल रहा है, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्लांटे, सारे प्लांट्स बेचारे एकदम सुशील घरेलू, बोलते हैं ना एक एक घरेलू बहू जो अपना खाना वाना बनाती रहती है, right. So they are completely autotrophic and they they are, that is why we call them producers, and they prepare their own food by the process of photosynthesis. So they are Autotrophic and photosynthetic. Animals, अब हम एनिमेलिया की बात करें तो एनिमल्स अपना खाना नहीं बना सकते अपने बॉडी में, they depend on other organisms, so animals are heterotrophic. लेकिन अब एक यहां पर इंपॉर्टेंट टर्म हमें समझना है। See, they have mentioned a word, they have mentioned a word. चलिए यहां पर हम यूग्लीना रख देते हैं आपको याद रखने के लिए नोट्स में, ठीक है। यूग्लीना को हम कहते हैं मिक्सोट्रोफिक। हाँ, चलिए अब आते हैं एनिमल्स पे। अब यहां पर एक वर्ड मेंशन किया है, holozoic mode of nutrition. You know what is holozoic? समझ लीजिए आपको बहुत भूख लगी है और मैंने आपके सामने आपका favourite food extra large cheese pizza आपके सामने रख दिया प्लेट पे। अब आप वो चीज पिज्जा को देख रहे हो, देख रहे हो, बेटा एनर्जी दे दे, एनर्जी दे दे, एनर्जी दे दे, मिल, आपको एनर्जी मिल जाएगी नहीं ना। मुझे बताइए आपको क्या करना पड़ेगा? आपको वो पिज्जा का एक स्लाइस लेकर मुंह में डालना पड़ेगा, चबाना पड़ेगा, वो पेट में जाएगा, वहां उसका आधा डाइजेशन होगा, फिर वो स्मॉल इंटेस्टाइन में जाएगा, वहां उसका रिमेनिंग डाइजेशन होगा, फिर उसके न्यूट्रिएंट्स ब्लड में एब्जॉर्ब होंगे, फिर वो सेल्स में जाएंगे, वहां एसिमिलेशन होगा, फिर आपको एनर्जी मिलेगी और जो अनडाइजेस्टेड मैटर है आप पॉटी करके उसको बाहर निकाल दोगे। तो भाई तब जाके आपको उस पिज्जा के न्यूट्रिएंट्स, खैर वैसे पिज्जा में ज्यादा न्यूट्रिएंट्स नहीं होते, जंक फूड है, बट एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूं क्योंकि आप लोगों को बहुत पसंद है, राइट। हाँ, तो देखो कितने स्टेप्स हैं। आपने पहले फूड खाया, उसे कहेंगे इंजेशन, फिर उस फूड का हुआ डाइजेशन, फिर उसके अंदर के न्यूट्रिएंट्स का हुआ एब्जॉर्प्शन, फिर सेल में हुआ उसका एसिमिलेशन, और फिर आपने अनडाइजेस्टेड फूड को बाहर निकाला, उसे कहेंगे इजेशन। तो हमारे में मोड ऑफ न्यूट्रिशन ये पांच स्टेप्स का होता है। तो मेरे बच्चों ऐसे मोड ऑफ न्यूट्रिशन को बोलेंगे holozoic mode of nutrition, where you take in whole food in your mouth, the food is digested, absorbed, assimilated inside your body and the waste material is thrown out. तो ऐसे मोड ऑफ न्यूट्रिशन को हम कहते हैं holozoic mode of nutrition. And कुछ animals they follow the saprophytic mode of nutrition, right? तो आई होप ये टेबल आप लोगों को क्लियर है, बिल्कुल डरने की बात नहीं है, बहुत इजी है। चलिए अब आते हैं आज के आखिरी पॉइंट की तरफ। तो मेरे बच्चों अभी हमने देखा ये अच्छा, उसके पहले एक बात, सी ये जो फाइव किंगडम ऑफ classification आपने देखा, एक क्वेश्चन आता है कि सर रॉबर्ट विटाकर ने किस क्राइटेरिया पे ये classification किया। चलिए देख लेते हैं एक बार। What is the basis on which the five kingdom classification system was devised? चलिए, the basis is Robert Whittaker ने क्या देखा? सेल स्ट्रक्चर, प्रोकैरियोटिक या यूकैरियोटिक। फिर उसने देखा बॉडी ऑर्गेनाइजेशन, मतलब सेल्यूलर लेवल है, टिश्यू लेवल है, ऑर्गन लेवल है, ऑर्गन सिस्टम लेवल है। फिर उसने देखा मोड ऑफ न्यूट्रिशन, मतलब ऑर्गेनिज्म ऑटोट्रोफिक है या हेटेरोट्रोफिक है। ठीक है, अगर ऑटोट्रोफिक है तो फोटोसिंथेटिक ऑटोट्रोफिक है या कीमोसिंथेटिकली ऑटोट्रोफिक है। अगर हेटेरोट्रोफिक है तो होलोजोइक है, पैरासाइटिक है या सैप्रोफाइटिक है। देखिए कितना सिस्टमैटिकली, जैसे आप एक मॉल में गए, अब आपको मेल के कपड़े लेने हैं तो आप मेल के सेक्शन में गए, वहां पे आपको टी शर्ट लेना है तो आप टी शर्ट के सेक्शन में गए, टी शर्ट में आपको ब्रांड, उस पर्टिकुलर ब्रांड का लेना है तो आप उस ब्रांड के सेक्शन में गए, वहां पे आपको एल साइज का टी शर्ट लेना है तो आपने एल साइज में से टी शर्ट निकाला। भाई कितनी इजी हो गई तुम्हारी शॉपिंग। अब मान लो मैंने L, XL, medium, male, female, blue, black, white, सबका एक एक हीप बना के रख दिया, एक बंडल बना के रख दिया। अब मैं बोलूं जा बेटा ढूंढ ले तेरी येलो कलर की एल साइज की टी शर्ट। तुम बोलोगे सर क्या बात है, आपकी खोपड़ी सटक गई है क्या? हाँ, तो यही बात है, हमारी स्टडी को इजी करने के लिए हम ऑर्गेनिजम्स को क्लासिफाई करते हैं। तो देखिए कितना बढ़िया काम किया आर एच विटाकर ने, राइट। अच्छा, और एक चीज उसने क्या देखा, वेरी इंपॉर्टेंट, ध्यान से सुनिए, फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप। अब फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप का मतलब है, this is a very important word, इसका मतलब है, हाँ क्या हो रहा है मेरी हैंडराइटिंग को, चलिए, इसका मतलब है इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप। सी हमने क्या बोला, पहले मोनेरा आए, राइट, फिर प्रोटिस्टा आए, फिर फंजाई आए, फिर प्लांटे आए, फिर एनिमेलिया आए। ऐसे नहीं कि उसने एनिमेलिया को पहले डाल दिया। हर ऑर्गेनिज्म कुछ ना कुछ एवोल्यूशनरी ट्रेसेस से एक दूसरे से कनेक्टेड है, बराबर है।
एक का इवोल्यूशन ही दूसरे में से हुआ है और हम सबका एक कॉमन एंसेस्टर है, राइट। तो फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप का मतलब है the evolutionary relationship between different groups. So these are the criteria और the parameters on which Robert, uh, R H Whittaker gave us the five kingdom system of classification. चलिए अब आखिरी सिस्टम की तरफ बढ़ते हैं। आखिरी सिस्टम जो हमें दिया था, एक दूसरे चच्चा थे, इनका नाम था मिस्टर कार्ल वूस। स्पेलिंग देख लीजिए और प्रोनाउंसिएशन देखिए, इट इज कार्ल वूस, ठीक है। अब कार्ल वूस ने जो सिस्टम ऑफ classification दिया मेरे बच्चों, इसे हम कहते हैं सिक्स किंगडम classification, ठीक है, या इसी को हम कहते हैं द थ्री डोमेन classification. चलिए, इंटरेस्टिंग है, है वही फाइव किंगडम, बस उसको थोड़ा सा मॉडिफाई कर दिया, अ, कार्ल वूज ने। हमारे पास थे प्रोटिस्टा, हमारे पास है फंजाई, हमारे पास है प्लांटे, हमारे प्ला-, पास है एनिमेलिया और हमारे पास है मोनेरा। मैंने मोनेरा जानबूझ के नीचे लिखा, अब आपको पता चलेगा। कार्ल वूज ने क्या बोला, इस मोनेरा को आप दो में डिवाइड कर दो, मोनेरा को दो में डिवाइड कर दो। एक को हम बोलेंगे यू बैक्टीरिया और एक को बोलेंगे आर्की बैक्टीरिया, ठीक है। तो मोनेरा को हमने और दो में तोड़ दिया, you bacteria and Archie bacteria. तो हो गए छह किंगडम्स। ये देखिए यहां पर Protista, Fungi, Plantae, Animalia, Eubacteria and Archaebacteria. अब ये जो you bacteria है वो ट्रू बैक्टीरिया है जो सदियों से चले आ रहे हैं। उनको छोड़कर जो बाकी, बाकी के बैक्टीरिया हैं उन्हें हम डाल देते हैं आर्की बैक्टीरिया में, जो हम आगे डिटेल में पढ़ने वाले हैं। अभी के लिए इतना याद रखिए, ठीक है। तो यहां पर छह किंगडम्स होंगे। So this was the six kingdom classification given by Carl Woese. अब व्हाट इज थ्री डोमेन? अब कार्ल वूज ने क्या बोला, अब ये छह किंगडम में आप तीन डोमेन बना दो। डोमेन मतलब किंगडम के भी एक लेवल ऊपर हो गया। ओके, टेक्निकली ये किंगडम के भी एक लेवल ऊपर हो गया। तो उन्होंने क्या बोला, देखो आप ध्यान से देखिए, उन्होंने कहा।
कि ये प्रोटिस्टा, फंगाई, प्लांटे, एनिमेलिया, ये सब यूकैरियोटिक हैं, तो इन्हें आप एक डोमेन में डाल दो, इस डोमेन को कहेंगे यूकैरिया। तो ये सब आ गए एक डोमेन में, यूकैरिया। फिर एक डोमेन बन गया यू बैक्टीरिया और एक डोमेन बन गया आर्की बैक्टीरिया। तो ये बन गए तीन डोमेन, मतलब सिक्स किंगडम, किंगडम्स को आपने तीन डोमेन में बांट दिया। तो प्रोटिस्टा, फंजाई, प्लांटे, एनिमेलिया, ये सब यूकैरियोटिक हैं, तो इन्हें हम बोल देते हैं डोमेन यूकैरिया। और मोनेरा के जो दो फर्दर classification है, ये दो डोमेन्स हो गए you bacteria and archaebacteria, right. तो अच्छा, और एक चीज कार्ल वूस ने क्या बोला, लास्ट पॉइंट ध्यान से सुनिए। देखिए उन्होंने क्या बोला, समझ लीजिए ये तीन डोमेन्स हैं, ये एक डोमेन है, ये दूसरा डोमेन है और ये तीसरा डोमेन है, ठीक है। चलिए इसमें हमने डाल दिया यू बैक्टीरिया, इसमें हमने डाल दिया आर्की बैक्टीरिया। अब बाकी के सब बचे हुए जैसे प्रोटिस्टा, फंजाई, प्लांटे, एनिमेलिया, इस डोमेन को हम बोलते हैं यूकैरिया। ये बन गए तीन डोमेन। लेकिन कार्ल वूस चच्चा ने बोला कि ये सभी डोमेन्स कहीं ना कहीं अगर इवोल्यूशनरी स्टडी देखी जाए तो कहीं ना कहीं हम सब एक कॉमन एंसेस्टर से इवॉल्व हुए हैं। अलग-अलग डायरेक्शंस में, अलग-अलग लीनिएज में ये इवोल्यूशन हुआ, राइट, लेकिन हमारी एक कॉमन एंसेस्ट्री है और इस कॉमन एंसेस्टर जहां से इन सब का इवोल्यूशन हुआ है, इन्हें हम कहते हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट वर्ड, इन्हें हम कहते हैं प्रोजीनोट, ठीक है। तो ये हमारा कॉमन एंसेस्टर है जिसे हम कहते हैं प्रोजीनोट, राइट। तो यहां पर हम फिनिश करते हैं the different systems of classification. I hope आप लोगों को यह क्लास समझ में आ गई होगी। बहुत ब्यूटीफुल चैप्टर है, बहुत इजी कर देंगे आपके लिए, बस उसे बार-बार देखिए, बार-बार रिवाइज करिए। सी, नॉलेज बांटने से बढ़ती है, पढ़ेगा इंडिया तभी तो बढ़ेगा इंडिया। तो प्लीज इसे फटाफट शेयर मार दीजिए आपके फ्रेंड्स को, आपके ग्रुप्स में, सबको इसका फायदा मिलने दीजिए। हमारे लिए भी एक मोटिवेशन है आपके लिए और बेटर परफॉर्म करने के लिए, right. Thank you so much.